Exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। 13 क्वेश्चन में गिवन है ABCD is a trapezium with AB parallel to DC. A line parallel to AC intersects AB at X and BC at Y. Prove that area of ADX is equals to area of ACX. और साथ में आपको हिंट दिया हुआ है ज्वाइन सी एक्स, जो कि हम जब डायग्राम बनाएंगे तब काम आएगा। इस क्वेश्चन में आपको कोई डायग्राम गिवन नहीं है और डायग्राम आपको किस तरह से कंस्ट्रक्ट करना है ये आपको गिवन है क्वेश्चन में। आपको एक ट्रपेजियम दिया हुआ है ए बी सी डी, जिसमें कि ए बी जो है वो डी सी के पैरेलल है। इसके बाद में दो पॉइंट्स आपको बनाना है, एक पॉइंट ए बी पे होगा जिसका नाम होगा एक्स और दूसरा पॉइंट होगा, अ, वाई जो कि बी सी पे होगा। ये पॉइंट इस तरीके से होंगे कि जो लाइन ड्रॉ होगा एक्स और वाई को मिलाकर वो ए सी के पैरेलल होगा। ठीक है, इसके बाद आपको प्रूफ करना है कि एरिया ऑफ ए डी एक्स जो है एरिया ऑफ ए सी वाई के इक्वल है। कैसे प्रूफ करेंगे, इसका डायग्राम कैसे ड्रॉ होगा, चलिए व्हाइट बोर्ड में देखते हैं। क्वेश्चन में बोला है कि ए बी सी डी एक ट्रपेजियम है। ट्रपेजियम क्या होता है? <clears throat> एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके ऑपोजिट साइड का एक ही पेयर पैरेलल होता है। तो एक ट्रपेजियम अपन पहले यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया अपना एक ट्रपेजियम। ठीक, थोड़ा सा मैं बड़ा ड्रॉ कर लेता हूं। ये हो गया अपना ट्रपेजियम जिसमें ए बी जो है डी सी के पैरेलल है। अब मैं ले लेता हूं ये A B D C, A B जो है डी सी के पैरेलल है। ठीक है, इसके बाद आपको ये बोला है कि एक आपको लाइन पहले यहाँ पर, अ, जो, जो, ड्रॉ करना है जो कि एसी के पैरेलल है। तो ठीक है, तो ये पहले मैं एसी ड्रॉ कर लेता हूं। ठीक है, अब इसका एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करना है जो कि इस तरीके से होगा कि जो ए बी है इस पे पॉइंट एक्स आएगा और बी सी है इस पे आएगा पॉइंट वाई। और जब आप एक्स वाई को ज्वाइन करोगे तो ये जो एक्स वाई है ये ए सी के पैरेलल आएगा, ये, ये वाला लाइन इसके parallel, X Y parallel to A C. ठीक है, सिर्फ इतना इंफॉर्मेशन आपको डायग्राम के लिए दिया गया है। इसके बाद आपको प्रूफ करने के लिए बोला है, टू प्रूव, प्रूफ करने के लिए आपको बोला है कि area of A D X, A D X is equals to area of A C Y. अब अगर आप देखोगे ए डी एक्स को तो ए डी और एक्स, तो यहां पर तो लाइन ज्वाइन किया नहीं हुआ है, तो पहले अपन को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो ए डी एक्स बना लेते हैं, ये बन गया अपना ट्राइंगल ए डी एक्स। दूसरा है ए सी वाई, तो ए सी वाई अगर आप देखोगे तो ए सी वाई, ठीक है, तो ए से सी ज्वाइंड है, सी से वाई ज्वाइंड है, लेकिन वाई से ए ज्वाइन नहीं है, तो आपको ए वाई को यहां से ऐसे ज्वाइन कर लेना है। तो ये बन गया आपका ए सी वाई। ठीक है, अब इसके बाद इसको सॉल्व करने के लिए आपको एक हिंट दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में कि आप यहां पर सी एक्स को ज्वाइन कर लो। तो आप देखो ये है सी और ये है एक्स, अगर आप इसको ज्वाइन करते हो सी एक्स को तो ये आ गया सी एक्स। ठीक है, तो देखो ये जो हिंट है ये हमेशा मैं आपको बताते आया हूं कि ये हिंट हमेशा आपको टेक्स्ट बुक में मिल जाता है क्वेश्चन में, लेकिन जब आप एग्जाम में, अ, इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे एग्जाम के टाइम पे इसमें कोई भी हिंट आपको नहीं मिलेगा। तो वहां पर आपको दिमाग लगाना है कि यहाँ पर क्या करने से क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है। उस टाइम पे आपको यहाँ पर सी एक्स को यहाँ पर ज्वाइन कर लेना है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप, मैं जो पॉइंट्स बता रहा हूं वो आप ध्यान में रखते जाओ, ठीक है, तब आप सॉल्व कर पाओगे। सबसे पहले हम लोग ए डी एक्स को लेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखो ए एक्स डी ये एक ट्राइंगल हो गया, ए एक्स सी ये एक ट्राइंगल हो गया, इसीलिए सी एक्स को ज्वाइन किया गया है। तो ए एक्स डी और ए एक्स सी इन दोनों ट्राइंगल का बेस ए एक्स हो गया और दोनों ही ट्राइंगल सेम बेस के बीच में आ रहे हैं, ए बी और डी सी, तो दोनों के ट्राइंगल का जो एरिया है वो इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां लिखता हूं ट्राइंगल ए एक्स डी, ठीक है। अब इसको ए डी एक्स लिखो या ए एक्स डी लिखो, एक ही मतलब है, ठीक है। ए एक्स डी इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि ए एक्स इसका बेस है दोनों का, A X D and triangle A X C, A X C, या फिर आप ए सी एक्स भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आप ट्राई <coughs> सॉरी ट्राइंगल का नाम आप यहां पर ए डी एक्स और ए सी एक्स इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। बेस अपन बाद में बता देंगे। लाइस बिटवीन सेम पैरेलल्स, कौन कौन से पैरेलल लाइंस हैं वो आप लिख सकते हो। पैरेलल है ए बी एंड डी सी, क्योंकि ये क्वेश्चन में गिवन है कि ए बी और डी सी आपस में पैरेलल है, एंड सेम बेस, अब दोनों का बेस भी सेम है, कौन सा है बेस दोनों का, ए एक्स। देयरफॉर इसीलिए इन दोनों ट्राइंगल का एरिया आपस में इक्वल हो जाएगा। Area of A D X is equals to area of A C X. इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। अब राइट हैंड साइड में हम लोग को जो प्रूव करना था वो था ए सी वाई, तो हम अब हम लोग ए सी वाई की तरफ देखते हैं। देखो ए सी वाई ये वाला ट्राइंगल है, तो यहां पर भी हम लोग को सेम चीज करना है, दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में दो ऐसे ट्राइंगल ढूंढना है जिनका बेस सेम हो और उनका दोनों सेम पैरेलल लाइंस के बीच में आ रहे हो। तो A C X, sorry, A C Y और ए सी एक्स, इन दो ट्राइंगल को आप देखो, ए सी वाई, ए सी एक्स, ठीक है। यहां पर बेस ए सी है दोनों का और दोनों, दोनों के दोनों ट्राइंगल ए सी एक्स ये वाला ट्राइंगल, ए सी वाई ये वाला ट्राइंगल, ये दोनों के दोनों ट्राइंगल ए बी और डी सी के बीच में लाई कर रहे हैं, यानी कि सेम पैरेलल्स के बीच में आ रहे हैं, तो इन दोनों का एरिया इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं ये वाला ट्राइंगल को लूंगा, triangle A C Y and triangle A C X, ठीक है, ए सी वाई और A C X lies between same parallels या सेम पैरेलल लाइन, पैरेलल कौन कौन से, ए बी एंड डी सी, और इन, और ये जो इनका बेस जो है वो सेम है, ऑल्सो सेम बेस। बेस कौन सा है, बेस दोनों का एसी है, ठीक है, यहां पर एसी बेस है, एसी, एसी वाई और एसी एक्स दोनों का बेस सेम है, एसी। देयरफॉर, इसी कारण से क्या होगा, therefore area of AD, sorry, uh, AD, ACY, ACY is equals to area of ACX, ठीक है, दोनों का एरिया इक्वल हो गया। इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर 2। अब इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को आप कंपेयर करो, ये फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन है, ADS ACX के इक्वल है और सेकंड इक्वेशन में ACY भी ACX के इक्वल है। दोनों ही इक्वेशन में ACX आ रहा है राइट साइड में, तो अगर राइट साइड दोनों का इक्वल है तो लेफ्ट साइड भी दोनों का इक्वल होगा। तो आप लिख सकते हो from equation number first and second area of ADX is equals to area of ACY, जो चीज हमको प्रूफ करना था, प्रूफ्ड, ठीक है। तो किस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया, यहां पर जो गिव, अ, जो चीज हम लोग को प्रूव करना था उसको हमने उठाया अलग-अलग और उसी वो दोनों, इन दोनों को, दोनों ही ट्राइंगल को किसी एक ट्राइंगल के इक्वल ले आए, ठीक है। इसीलिए हम लोग को हिंट दिया हुआ है कि सी एक्स को ज्वाइन कर लो। तो जब आप सी एक्स को ज्वाइन कर लेते हो तो ए सी एक्स ये ट्राइंगल फॉर्म हो जाता है, ठीक है। अब इन दोनों ही ट्राइंगल का एरिया जो है आपको ए सी एक्स के इक्वल लेकर आना है। तो जब आप ए सी एक्स के इक्वल दोनों को लेके आ जाओगे तो द-, ये भी ए सी एक्स के इक्वल, ये भी ए सी एक्स के इक्वल, इसका मतलब ये दोनों भी आपस में इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि <clears throat> एग्जाम के टाइम पे आपको क्वेश्चन के हिंट, अ, क्वेश्चन में हिंट नहीं दिया होगा कि आप एक्स, सी एक्स को ज्वाइन करो। तो ये क्वेश्चन जब भी आपको एग्जाम में आएगा तो आपको सी एक्स को ज्वाइन कर लेना है। कंस्ट्रक्शन आप वहां पर लिख सकते हो कि कंस्ट्रक्शन ज्वाइन सी एक्स करके, उसके बाद में आपको दोनों ही ट्राइंगल को, इसको भी ए सी एक्स के इक्वल लाना है और इसको भी ए सी एक्स के इक्वल लाना है, तब ये दोनों, अ, ट्राइंगल का एरिया आपस में इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 9.3 का थर्टीन क्वेश्चन, और नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।